में संख्याओं का योग और अंतर कैसे निकालते हैं, तो देखिए इसमें बहुत क्या करते हैं, गलतियां कर लेते हैं। यहाँ प्लस माइनस होने के कारण कहाँ कहाँ गलतियाँ होता है, सो मैं आज मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो देखिए परिमेय संख्या का योग कैसे करते हैं, तो आप लोगों को भिन्न का जोड़ आता होगा, बट्टा का जोड़, तो बस आपको ये भी आ गया। तो इसमें जैसे उसमें करते हैं, सबसे पहले क्या करते हैं, इसका एलसीएम निकाल लेते हैं। तो नीचे क्या क्या है, नीचे वाला का एलसीएम निकालेंगे, नौ और छः, नौ और छः का लघुत्तम निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, अठारह। कितना आएगा, अठारह। आपको अगर आता है एलसीएम निकालने तो बहुत अच्छी बात है, आप निकाल भी सकते हैं बगल में, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर है नौ छः का लघुत्तम निकालेंगे, दो से लगेगा नहीं तो तीन से लगाएंगे, तीन और ये दो, तीन तिहाई नौ दूनी के अठारह। तो यहाँ पर देखेंगे कि एलसीएम जो है वो कितना आ गया, अठारह। इस अठारह में इस नाइन से डिवाइड करेंगे, इस अठारह में इस नाइन से डिवाइड करेंगे, जो आएगा सो ऊपर में लिख देंगे, ठीक है। उसके पश्चात क्या होगा, इसमें मल्टीप्लाई उस संख्या से करेंगे जो इसके ऊपर में है। तो इसके ऊपर में कौन सी संख्या है, माइनस फोर। फिर आगे बढ़ेंगे, यहाँ पर ऐड है तो ऐड देंगे, ठीक है, जोड़ है तो जोड़ का चिन्ह देंगे। फिर उसी तरह से इसके साथ भी करेंगे, इस 18 में 6 से भाग करेंगे तो कितना बार में कटेगा, तीन बार में कटेगा। कितना बार में, तीन बार में। फिर इसके ऊपर में क्या है, गुना में पाँच है, तो इसे मल्टीप्लाई कर देंगे। तो देखेंगे आप कि चार दूनी के आठ, पहले गुना का काम कर लेंगे तो आठ, ठीक है। अब देखेंगे कि ये प्लस में और ये माइनस में है, बीच में मल्टीप्लाई है यानी गुना है, तो प्लस गुने माइनस क्या होता है, माइनस, जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, इस पर चैनल पर इसका वीडियो भी है, आप लोग देख भी सकते हैं। और ये जो बीच में ऐड है सो बीच में का ऐड है। फिर उसके बाद देखिए पाँच दिया के पंद्रह, और नीचे में जो रहता है वही रहता है, अठारह का अठारह। तो आप देखेंगे कि इसका आंसर क्या हो जाएगा। तो आप यहाँ पर भी गलती कर देते हैं, क्या करते हैं कि ये आठ है सो क्या है, माइनस में है, और पंद्रह क्या है, प्लस में है, यानी कि आठ रुपया कर्जा है और पंद्रह आपके पास आया तो कितना हो जाएगा, सात रुपया आपको बचेगा और अपना बचेगा, इसलिए प्लस होगा, तो प्लस चिन्ह नहीं देते हैं। तो बाई अठारह ये आपका करेक्ट आंसर हो गया। आप देख पा रहे होंगे ये प्लस नहीं दे सकते हैं आप, अगर आपकी इच्छा है तो दे भी सकते हैं। तो चलिए हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन उसी तरह से इसका क्या करेंगे, एलसीएम लेंगे और इसका इसका एलसीएम कितना हो जाएगा, बारह। फिर इस बारह में चार से डिवाइड करेंगे, कितना आएगा, थ्री, और इसके ऊपर में क्या है, मल्टीप्लाई में फाइव। फिर यहाँ पर क्या है मेन, वो है घटाव। फिर इसमें क्या करेंगे, इस बारह में छः से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा, दो। इसके ऊपर में क्या है मल्टीप्लाई में दो।
तो आप देखेंगे कि तीन पचे के पंद्रह और ये ना कुछ तो प्लस और ये माइनस, प्लस गुने माइनस माइनस और ये वाला माइनस माइनस, दो दूनी के चार। अब देखेंगे बटा में जो है सो, अब देखेंगे कि पंद्रह माइनस में और चौदह सॉरी चार माइनस में है तो टोटल कितना हो जाएगा, तो पंद्रह चार उन्नीस माइनस में हो जाएगा। यहाँ पर भी गलती कर लेते हैं कि इसको प्लस बना देते हैं, माइनस माइनस बीच में गुना रहे तो ऐसा काम होता है, अगर गुना नहीं रहे तो ऐसा काम नहीं होता है। ये पंद्रह रुपया कर्जा और चार करोड़ आया तो उन्नीस रुपया कर्जा हो गया, जो कर्जा को दिखाते हैं माइनस से। बट्टे में कितना है बारह। आपका आंसर बन चुका है। आप चाहे तो इसको कौन से फ्रैक्शन में तोड़ सकते हैं, मिश्रित फ्रैक्शन में, तो आपका आंसर इसी तरह से आ जाएगा। आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक भी कर दीजिएगा और इस चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। Thank you for watching.